मतलब आपने अगर मान लीजिए अस्सी हज़ार खर्च किया कि आपको ये पैसा रोजाना खर्च करना है, आपको छियासी हज़ार चार सौ आपके खाते में क्रेडिट कर देता है। सिर्फ अट्ठारह हज़ार का आउटपुट कैसे लिया जाए, बीस हज़ार का, तीस हज़ार। Hi friends, are you looking for high profile business opportunity? We are manufacturer of stainless steel modular kitchen, bathroom vanities and wardrobes by the brand name of Metas Lifestyle. We are offering franchisee showroom and dealership showroom pan India. You may contact my team. Hi friends, कल्पना कीजिए एक ऐसे Bank के बारे में जो रोज़ाना आपके खाते में छियासी हज़ार चार सौ जमा कर देता है। मेरी एक बात को ध्यान से समझ लीजिएगा, अगर आपने इस video पर इसलिए क्लिक किया है कि मुझे भी मेरे खाते में छियासी हज़ार चार सौ रुपये रोज़ाना मिल जाएं, तो ये video आपके लिए नहीं है। आप अभी के अभी इस video को स्किप कर दें। ये video उन लोगों के लिए है जो अपने समय की कीमत को बढ़ाना चाहते हैं और छियासी हज़ार चार सौ क्या लाखों रुपए तक उस कीमत को ले जाना चाहते हैं। तो कल्पना कीजिए एक ऐसे Bank के बारे में जो रोज़ाना आपको छियासी हज़ार चार सौ आपके खाते में क्रेडिट कर देता है, लेकिन यहाँ पर एक शर्त लगाता है कि आपको ये पैसा रोज़ाना खर्च करना है। मतलब जैसे ही समय शुरू होता है ये आपके खाते में आ जाएगा और आपको इसको खर्च करना है। आपको जैसे ही चौबीस घंटे पूरे होंगे ये वापस शून्य हो जाएगा। मतलब आपने अगर मान लीजिए अस्सी हज़ार खर्च किया तो छः हज़ार चार सौ आपको नेक्स्ट डे मिलने वाला नहीं है, वो सारा का सारा शून्य हो जाएगा और आप छियासी हज़ार चार सौ से ज़्यादा खर्च नहीं कर सकते। तो आप क्या करेंगे? मैं पूरे विश्वास के साथ कहता हूं कि आप में से हर व्यक्ति को यदि ऐसे Bank में पैसे मिलने लग जाएं और ये पता लग जाए कि ये शून्य हो जाएगा, तो वो कुछ ना कुछ करके छियासी हज़ार चार सौ हंड्रेड परसेंट यूटिलिटी यूज़ करके खर्च कर देंगे। और रही बात Bank की, तो Bank का मतलब केवल वही नहीं है जहां पैसा जमा किया जाता है या निकाला जाता है। Bank का मतलब एक ऐसा स्थान जहां पर चीज़ों को संचित किया जाता है, और वो किसी भी चीज़ का हो सकता है, जैसे ब्लड Bank जहां पर ब्लड को स्टोर किया जाता है, जैसे रोटी Bank, एक सोशल ऑर्गेनाइजेशन रोटी Bank चलाती है जहां पर रोटियों को इकट्ठा किया जाता है और ज़रूरतमंद लोगों तक पहुंचाया जाता है। कपड़ा Bank, जहां पर लोग अपने कपड़े को डोनेट करते हैं और ज़रूरतमंद लोगों तक वो कपड़ा पहुंचाया जाता है। तो अगर आप इस बात को अच्छे से समझ गए हैं कि ये वो Bank नहीं है जो आपके अकाउंट में पैसा दे रहा है, और फिर भी आप इस video पर मेरे साथ बने हुए हैं, तो समझ लीजिए आने वाला समय आपका बहुत बेहतर होने वाला है। तो आइए आगे बात करते हैं। हर व्यक्ति की एक एक्सपेक्टेड एज होती है, लेकिन सामान्यतः देखा गया है कि एक एवरेज एज की कैलकुलेशन की जाए तो लगभग अस्सी साल एक व्यक्ति के जीवन की उम्मीद लगाई जाती है और ईश्वर से कामना की जाती है कि हर व्यक्ति अस्सी साल तो कम से कम जिए, है ना। इसका मतलब अस्सी साल के हिसाब से तीन सौ पैंसठ दिन की कैलकुलेशन अगर लगाई जाए तो आपके पास केवल उनतीस हज़ार दो सौ दिन का समय होता है, और उसमें से कितना समय आप खर्च कर चुके हैं वो इस बात पर निर्भर करता है आपकी एज कितनी है। मान लीजिए मेरी एज है बयालीस, तो इसका मतलब मैंने जो अपनी लाइफ में समय खर्च कर दिया वो है 13,330 दिन ये मैं खर्च कर चुका हूँ। मेरी एवरेज अगर 80 एज होती है तो मेरे पास कुल बचे हुए दिन कितने हैं? This minus this equal to 13,870 दिन मेरे पास बचे हुए हैं। दोस्तों, हमारे पास जो 24 घंटे का समय होता है ना, उसमें से 8 से 9 घंटे हमारे सोने पर निकल जाते हैं, 2 से 3 घंटे हमारे पर्सनल, हमारे जो नित्य कार्य होते हैं उन पर निकल जाते हैं, 2-3 घंटे का समय हमारा पर्सनल फ्रेंड, सोशल सर्कल सब में यूज़ कर लेते हैं। कुल जो हमारे पास समय बचता है 8 से 10 घंटे का समय लगता है। मतलब 42% time जो होता है वो हमारा वेस्ट हो जाता है या यूटिलाइज हो जाता है। हमारे पास वर्किंग 58% time होता है। इसका मतलब मेरे पास 13,870 दिन में से अगर मैं 58% कैलकुलेट करूं तो 8,045 दिन का समय मेरे पास बचा हुआ है। कहने का मतलब हर व्यक्ति के पास ये जो बचा हुआ समय है ना, वो लिमिटेड है। ईश्वर ने हर व्यक्ति को अलग योग्यता दी है, अलग काबिलियत दी है, अलग स्टेट, स्टेटस दिया है, अलग रहन सहन दिया है, अलग तरह की पर्सनैलिटी दी है। कोई लंबा है तो कोई छोटा, कोई मोटा है तो कोई पतला, कोई ताकतवर है तो कोई कमज़ोर, कोई बहुत बुद्धिमान है तो कोई कम बुद्धिमान है। लेकिन ईश्वर ने प्राकृतिक रूप से दिया जाने वाला समय 24 आवर्स हम में से हर व्यक्ति को बिना किसी भेदभाव के समान रूप से दी है। ये हमारे ऊपर निर्भर करता है कि इस 24 घंटे के समय को हम कैसे यूज़ करते हैं और कैसे अपने समय को बेहतर बना के अपने जीवन को और अधिक सफल बनाते हैं। तो हमें करना क्या है, आपके पास जो 58% रिमेनिंग time है उसको कैसे यूटिलाइज करना है। ध्यान रखिएगा, दुनिया के सफलतम लोगों में से बहुत सारे लोगों ने एक बात कही और वो बात कहती है कि कुछ लोग एक दिन में इतना पैसा कमा लेते हैं जितनी अर्निंग कुछ लोग एक साल में भी नहीं कर पाते। इसका मतलब उनके एक दिन की जो कीमत है वो किसी व्यक्ति के एक साल की अर्निंग की कीमत के बराबर होती है। और कुछ लोग एक साल में इतना पैसा कमा लेते हैं जितना बहुत सारे लोग दस साल में भी नहीं कमा पाते। मतलब इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपके पास कितना समय बचा हुआ है, फर्क इस बात से पड़ता है उस समय पर उस समय को आपने कैसे यूटिलाइज किया है ताकि आपके समय की कीमत निरंतर बढ़ती चली जाए। तो आज हम इसी विषय पर बात करने वाले हैं। अगर आप अपने समय की कीमत को बढ़ाना चाहते हैं तो कुछ सिद्धांत आपको फॉलो करने होंगे। नंबर वन, आपके पास जो रिमेनिंग time है, आपके जो वर्किंग आवर्स हैं, उसके लिए आप time लॉग बनाएं। और time लॉग क्या कहता है? time लॉग कहता है एक लिस्ट बनाएं कि कब कब आपने क्या क्या काम करा है या क्या क्या काम आपको करना है, क्या क्या आपकी प्लानिंग है। जैसे सुबह 10 से 12 का क्या time करेंगे आप काम, 12 से 2 के बीच में क्या काम करेंगे, 2 से 4 के बीच में क्या काम करेंगे, 4 से 6 के बीच में क्या काम करेंगे, 6 से 8 के बीच में आप क्या काम करेंगे। आप अपने पूरे समय को दो-दो घंटे के time लॉग में डिवाइड करें और जब आप 2 घंटे के time लॉग में डिवाइड करेंगे तो आप पाएंगे कि जो आपकी वास्तविक एफिशिएंसी है आपकी जो एक्चुअल एफिशिएंसी है वो कई गुना ज़्यादा बेहतर हो गई है। आप कम समय में ज़्यादा काम एक साथ कर पा रहे हैं क्योंकि आपने अपने समय को time लॉक के हिसाब से डिवाइड किया है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, आपका जो अनयूटिलाइज्ड time है, बहुत सारा समय हमारा ऐसा होता है जो किसी ना किसी कारणवश वेस्ट होने की कगार पर आ जाता है। मान लीजिए आप घर से निकले ऑफिस के लिए और आपका जो ड्यूरेशन है, रास्ता है, वो लगभग एक घंटे का है। तो एक घंटे के रास्ते के बीच में ट्रैफिक जैम हो गया और वहाँ पर आपको जो समय लग गया वो लगभग दो घंटे का समय लग गया। अब इस दो घंटे के समय में ट्रैफिक जैम में आप क्या-क्या एक्टिविटी कर सकते हैं? जैसे आप अपने क्लाइंट्स को रेगुलर कॉल कर सकते हैं, मोबाइल फ़ोन आपके पास है, चाहे आप ऑफिस केबिन में बैठकर बात करें या आप गाड़ी में बैठकर बात करें या ट्रैफिक में बैठकर बात करें, आपके लिए सारी बातें समान रूप से लागू होती हैं। इसका मतलब आपने वो जो एक घंटे का अतिरिक्त समय आपके लिए जो व्यर्थ था, आपने उसको यूटिलाइज कर लिया अपने क्लाइंट से बात करने के लिए, अपने वेंडर से बात करने के लिए, अपनी टीम से कम्युनिकेट करने के लिए, और साथ-साथ यदि अतिरिक्त समय आपके पास है तो आपने वो समय लर्निंग पर लगा दिया। आपने ऐसी चीज़ों को सीखा और समझा जिससे आपकी एफिशिएंसी में इजाफा हुआ। जैसे business बुक्स को पढ़ा आपने, business बुक को ऑडिबल आपने सुना, तो business बुक को जब आप पढ़ेंगे और सुनेंगे तो आपकी एफिशिएंसी और इम्प्रूव होगी। तो जब आप अपनी एफिशिएंसी को इम्प्रूव करेंगे तो आप कम समय में ज़्यादा उपलब्धि हासिल करने के लिए अपने आप को सक्षम बना पाएंगे। तीसरी जो इंपॉर्टेंट बात है वो है बाय time. दुनिया के सफल लोग क्या करते हैं, वो उन लोगों के समय को खरीद लेते हैं जो उस तरह की एक्टिविटी कर सकते हैं। मतलब वो अपने काम करने के नंबर ऑफ आवर्स को बढ़ा लेते हैं। मतलब मान लीजिए आप आठ घंटे काम कर सकते हैं, पर यदि आपके पास पाँच एम्प्लॉय हैं तो आठ पंजे चालीस घंटे का काम आप एक्स्ट्रा कर सकते हैं। अगर आपके पास दस एम्प्लॉय हैं तो आप अस्सी घंटे का काम कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, आपको दूसरे के समय को खरीदकर अपने समय में जोड़ लेना है। और दुनिया के सफल लोग यही काम करते हैं क्योंकि आपके पास जो नंबर ऑफ आवर्स हैं या नंबर ऑफ डेज हैं वो लिमिटेड हैं। इन्हीं लिमिटेड डेज में आपको अगर ज़्यादा उपलब्धि हासिल करनी है तो आपको ज़्यादा लोगों के समय को खरीदकर अपने समय में जोड़ना होगा। अब कई बार आपको लगेगा कि मैं किसी का समय क्यों खरीदूं, मैं किसी को पे क्यों करूं। इसका मतलब आपको ये नहीं पता होगा कि एक व्यक्ति को, मान लीजिए आप एक व्यक्ति को आठ घंटे एक महीने के काम करने के लिए पंद्रह हज़ार रुपये दे रहे हैं, आपको ये पता ही नहीं है कि उससे अट्ठारह हज़ार का आउटपुट कैसे लिया जाए, बीस हज़ार का, तीस हज़ार का, चालीस हज़ार का आउटपुट कैसे लिया जाए। तो सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि किसी भी व्यक्ति के समय को खरीदने से पहले उस समय को आगे कैसे बेचा जा सकता है या यूटिलाइज़ किया जा सकता है। उससे मिलने वाला जो आउटपुट है वो हमेशा पे करने वाले अमाउंट से ज़्यादा होना चाहिए, तभी आप उस व्यक्ति की एबिलिटी को खरीद कर अपने time में जोड़ सकते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसर्न है कि दुनिया के सफल लोग दूसरे के समय को खरीदते हैं। And the next, that is one more most important thing, do not waste your time on social media. हम में से बहुत सारे लोग ना सोशल मीडिया पर अनवांटेड चीज़ों को देखने में, एंटरटेनमेंट में, जोक्स में, कॉमेडीज़ में या उल्टी सीधी वीडियोस में अपना समय व्यर्थ कर देते हैं, जो किसी भी तरह से हमारे फ्यूचर में कोई योगदान नहीं दे रही है और भविष्य में भी आगे बढ़ने के लिए कोई सपोर्ट नहीं कर रही है। उस तरह के कंटेंट को कंज्यूम नहीं करना, मतलब सेव time. आपको अपना समय बचाना है कहाँ से? सोशल मीडिया से। और सोशल मीडिया से बचे हुए समय को आपको यूटिलाइज करना है फॉर लर्निंग। और ये लर्निंग कहाँ से कर सकते हैं? Attend workshops, attend seminar, communicate with consultant और प्रोफेशनल्स, अपने लाइक माइंडेड पीपल और पॉजिटिव माइंडसेट के लोगों के सर्कल में आप बैठें, उनसे चीज़ों को सीखें, समझें, उनके अनुभव को जानें और उनके अनुभव को अपने business में इंप्लीमेंट करें। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि आप किस तरह से दूसरे के समय को खरीद सकते हैं या अपने समय की एफिशिएंसी को बढ़ाकर अपनी कीमत को बढ़ा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थे वो चार ऐसे पॉइंट जिनको आप अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट करके आसानी से अपनी प्रोडक्टिविटी को बढ़ा सकते हैं, अपने समय की कीमत को बढ़ा सकते हैं और अपने जीवन में बचे हुए समय को सही तरीके से यूटिलाइज करके अपनी हर महत्वाकांक्षा को पूरा कर सकते हैं। और बात रही छियासी हज़ार चार सौ की, तो इस छियासी हज़ार चार सौ की वैल्यू ये सब आपके हाथ में है कि आप इसकी कितनी वैल्यू बढ़ाना चाहते हैं। छियासी हज़ार चार सौ की वैल्यू किसी व्यक्ति के लिए केवल पंद्रह हज़ार रुपये है पर मंथ, किसी के लिए पचास हज़ार रुपये पर मंथ, किसी के लिए डेढ़ लाख रुपए, किसी के लिए दो लाख रुपए, किसी के लिए करोड़ों रुपए पर मंथ भी हो सकती है और कुछ लोगों के लिए करोड़ों रुपए पर सेकंड भी हो सकती है। यह आपके ऊपर निर्भर करता है कि छियासी हज़ार चार सौ की वैल्यू आपके हिसाब से कितनी होनी चाहिए। अगर आपके मन में फिर भी कोई प्रश्न है तो आप time management को ठीक से समझें और आपके मन का प्रश्न कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। कोई भी इंफॉर्मेटिव video मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि video का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।